प्रेंड्स आप देख रहे हैं जाने फाती किचन और आज हम बना रहे हैं चिकन पोटेटो पैटी सैंविचीज चिकन पोटेटो पैटी सैंविचीज बनाने के लिए हम सबसे पहले अपने पैटी जो है इसको पैन में थोड़ा है गौरा सा ओमने इसमें एड़ करते है इसमें संद्विचीज पिरे सबसे आपको इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे मिल जाएगी मैं इसकी रेसिपी का लेंक की आपको डिस्क्रिप्चिन बॉक्स में दे दूं भी और आम हम इपने सैंविची पैटी कर लेते हैं पैटी की करेंगे अगर आप ज्यादा यूज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं कर लेंगे अच्छे से दोलो साइट से हमारे पैटी रेडी हो चुके हैं गॉल्डन ब्राउं अब हमें इसे लिकार लेंगे और अब हम इसकी फ्लेम को कम करतेंगे और ज्यादा मीडियम और इसमें एग को फ्राय करें तो थोड़ा सो ओलिया भी आप इस पर दाने और इसको फ्राय करने गस्त अब आप स्प्रिंकल करना चाहते तो ठीक है अदरवाइस इसको स्कीप भी कर सकते हैं इसको हमने फ्लेम करना अब हम इसको फ्लेम करना है अब हम इसको फ्लेट में रखते ते और बाकी भी आएक ऐसे ही रेडी कर लेते हैं और उसके बाद हम अपने सैंविचेज रेडी करते हैं इसे ऐसे प्रेड करें तोस्त वाकी शेड़ भी झाल तोस्त डाऑ से फिर कीछा तोस्त कर लेकुछा एची है इस सटब्स कर लेंग है अब शुक्तारा प्रम युज से सब्दोर्ख सकते हैं रादन वी, मैं उस सपर टोस्ताथ और यह पोसी वैलन कर दोस्तों आईट कर सकत क्रिस्पी से स्लाइज अब हम अपने सैंविची से संबल कर लेते हैं हमने इतना क्रिस्पी से ब्रेट स्लाइज रैडी कर लिए अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी म्योनिस ब्रेट कर देंगे जितने आप टेस्पेस आप से लेना चाहते हैं आप से टी टाइम में ब्रेकफास्ट में ब्रेट पर तस पाटी आप पहले ही रैडी करके रख लें और बाद में सैंविची इजी बन जाएंगे बच्चों को लंच वोक्स में बना कर दें इस पर थोड़ी सी कैचप डाल देंगे हम चिली कार्लिक सोस फॉल फ्राय हमने जो एक रड़ी किया यह रुखते कर अगें हम थोड़ी सी म्योनिस इस पर और एक करतेंगे केचप लेट कर देंगे अगे अगोर्टिंट टेस्ट इस पर थोड़ा सो हम चाट मसाला भी स्प्रिंग कर देंगे सिंपल सी रेसिपी है एजी एंड टेस्टी रेसिपी चाट मसाल से इसका टेस्ट बड़ मज़का आएगा अगें हम इसके उपर क्रिस्पी सा स्लाइज रगतेंगे और हमारा सैंविच रेटी है अब बागी भी हम सैंविच ऐसे ही रेटी कर लेते हैं और इसके बाद इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं प्रेंड्स हमारा चिकन पोटेटो पैटी सैंविच इस रेडी टू एट हैं आप इसे ट्राइ कीजिए गए इंचालल आपको बहुत बसंद आएंगे टी टाइम पर बनाएं इंजॉय करें ब्रेकफास्ट पर बनाएं इंजॉय करें आपको मेरी रेसिपी पसंद आएं तो आपकी चानल आपीज